नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel Sahitya study में। दोस्तों आज की वीडियो में हम English literature के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट literary theory का एक टॉपिक new criticism को डिस्कस करने जा रहे हैं। new criticism से पहले हम थोड़ा criticism के बारे में समझ लेते हैं। criticism का मतलब होता है दोस्तों किसी भी पीस ऑफ आर्ट या पीस ऑफ literature की बिना किसी बायसनेस के स्टडी करना। एक इफेक्टिव criticism उसका तब माना जाता है जब हम एक पीस ऑफ literature के पॉजिटिव एस्पेक्ट्स और उसके नेगेटिव एस्पेक्ट्स दोनों पे फोकस करते हैं। तो सिंपल वर्ड्स में हम कह सकते हैं कि criticism एक लिटरेरी टेक्स्ट को बिना किसी बायसनेस के उसकी जजमेंट करना है। ऐसा नहीं करना है कि हम सिर्फ उसकी अच्छी क्वालिटीज पे ध्यान दे रहे हैं या सिर्फ हम उसकी बैड क्वालिटीज जो है उन पे फोकस कर रहे हैं। तो बिना किसी बायसनेस के हमें दोनों को जजमेंट करना है। तो चलिए आगे हम देखते हैं new criticism के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं new criticism क्या है। new criticism सबसे पहले एक मूवमेंट आया था अमेरिका में और ये new criticism टर्म कॉइन की है जे स्पिंगम ने। जे स्पिंगम ने नाइनटीन टेन के आसपास इस टर्म को कॉइन किया था और new criticism इस मूवमेंट को डिराइव किया गया है jc ransom की एक बुक नाइनटीन फोर्टी वन में इन्होंने एक बुक लिखी थी the new criticism. इस बुक से इस मूवमेंट को डिराइव किया गया है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि new criticism क्या है। new criticism के जो क्रिटिक्स थे इस मूवमेंट में सिर्फ उन्होंने टेक्स्ट पे फोकस किया है। उनका मानना था कि एक बुक या पोइट्री को स्टडी करने के लिए उसके ऑथर या किसी भी बाहरी फैक्टर की जरूरत नहीं होती है। ये चीजें मैटर नहीं करती कि जिस पोएम को हम स्टडी कर रहे हैं उसका ऑथर कौन है, उसका ऑथर पुअर है, रिच है या मेल है, फीमेल है, बल्कि जो जरूरी चीजें हैं वो वर्क की पोइट्री या फॉर्म है, उसका स्ट्रक्चर और इंटरनल एलिमेंट्स जैसे कि metre, figure of speech, rhyme and form, ये चीजें जो है वो मैटर करती है एक वर्क को स्टडी करने के लिए। अगर हमने एक वर्क को स्टडी करके उसका मीनिंग निकालना है तो हमें एक्सटर्नल चीजों की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। हमें जिन चीजों की जरूरत पड़ती है वो इंटरनल स्ट्रक्चर है। मीनिंग को निकालने के लिए सिर्फ टेक्स्ट की जरूरत होती है। टेक्स्ट के अंदर कौन कौन सी फॉर्म यूज की गई है, कौन सा स्ट्रक्चर यूज किया गया है, कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, कौन सी राइम यूज की गई है, ठीक है, ये चीजें जरूरी होती है मीनिंग समझने के लिए। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि new criticism की जो अप्रोच है वो मीनिंग के लिए सिर्फ टेक्स्ट पे ही फोकस करती है और ये अप्रोच स्पेशल पोइट्री के लिए आई थी, जिसका पर्पस था कि पोइट्री या टेक्स्ट की क्लोज रीडिंग करना, जिसको टी एस एलियट ने लेमन स्क्वीजिंग भी बोला है। एक वर्क को क्लोजली एनालिसिस करना या उससे मीनिंग निकालना, टी एस एलियट ने इसको लेमन स्क्वीजिंग बोला है। अब इस मूवमेंट को आगे समझने के लिए मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है। सबसे पहले हम देखते हैं इसके दो पार्ट कौन कौन से हैं। पहला पार्ट है ब्रिटिश ग्रुप।
जिनको new critics बोला जाता है। और इसी में दूसरा जो ग्रुप है वो है अमेरिकन ग्रुप, जिनको new criticism का नाम दिया गया है। और ब्रिटिश ग्रुप में जो मेन फिगर थे, जो मेन क्रिटिक्स थे, वो थे I A Richard, William Empson, T S Eliot, W K Wimsatt, Monroe Beardslay and F R Leavis. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें अलग अलग याद करना है कि कौन से ब्रिटिश ग्रुप में आते हैं और कौन से अमेरिकन ग्रुप में आते हैं, क्योंकि यहां से ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पेपर में। और अमेरिकन ग्रुप में जो क्रिटिक्स हैं, J C Ransom, Alan Tate, R P Warren, Rene Wellek, Austin Warren, Cleanth Brooks and R P Blackmur, ये सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट राइटर है new criticism point of view से। और ये जो अमेरिकन ग्रुप था, इनमें से मोस्टली राइटर वो बिलोंग करते थे वेंडरबिल्ट ग्रुप से। ये एक यूनिवर्सिटी थी अमेरिका में, इसमें से जो वेंडरबिल्ट ग्रुप से बिलोंग करते थे वो जेसी रैंसम, एलन टेट और आरपी वैरन थे। और इनकी एक मैगजीन थी फ्यूजिटिव मैगजीन, ये बहुत ही फेमस मैगजीन थी उस टाइम पे, तो इसको भी आप अच्छे से याद रखना, फ्यूजिटिव मैगजीन। और इसके अलावा इन राइटर्स को सदर्न अग्रेरियन भी बोला जाता है। और दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं शिकागो स्कूल ऑफ criticism की। ये एक new criticism का ही पार्ट माना जाता है, क्योंकि ये एक टाइप का रिएक्शन था new criticism का। और ये जो शिकागो स्कूल ऑफ criticism है, इनके जो क्रिटिक्स थे उनको नियो अरिस्टोटेलियन भी बोला जाता था, क्योंकि ये एरिस्टोटल के कंसेप्ट, प्लॉट, कैरेक्टर और जोनरा पे बहुत ज्यादा एम्फासाइज करते थे। इसके अलावा ये शिकागो क्रिटिक्स बहुत ही सब्जेक्टिव थे और आयरनी और फिगरेटिव लैंग्वेज पे बहुत ज्यादा एम्फासाइज करते थे, जबकि new critics जो है वो लैंग्वेज और पोइटिक डिक्शन पे ज्यादा एम्फासाइज करते थे। और शिकागो स्कूल ऑफ criticism जो है इसका फाउंडर था आर एस क्रेन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर है शिकागो स्कूल ऑफ criticism में। Chicago school of criticism found किया था आर एस क्रेन ने। और जो दूसरे की फिगर है इसमें, जैसे कि Richard Macon, Elder Olson, Bernard Weinberg and Norman Macon. यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था पिछली बार, इनमें से कौन सा शिकागो स्कूल ऑफ क्रिटिक नहीं है, ठीक है। तो इनके नाम जो ये मेन फिगर मैंने आपको बताए हैं, इनके नाम आप अच्छे से याद कर लेना। आगे की वीडियो में हम फॉर्मलिज्म, रशियन फॉर्मलिज्म और फ्रेंच फॉर्मलिज्म को, को पढ़ेंगे। तो एक एक वीडियो में मैं आपको एक एक लिटरेरी जो थ्योरी है वो पढ़ाऊंगा, ताकि आपके सारे कंसेप्ट जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। बट एक चीज आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट याद रखनी है, वो जो literary theory में जो मूवमेंट आए थे उनसे कौन कौन से राइटर बिलोंग करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको याद करने का। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है, तो आप इन राइटर के नाम अच्छे से सबके याद कर लेना, जैसे कि स्ट्रक्चरलिज्म से कौन कौन से राइटर बिलोंग करते थे, डीकंस्ट्रक्शन में कौन से राइटर आते हैं, ठीक है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Stay connected, be safe, best of luck.